बस एक कप गेहु का आटा और एक ग्लास दूद से बने ये शाही मोदक स्वाद में इतने बहतर बनेंगे कि शायद ही आपने आज से पहले इने कभी खाया होगा ना हमें इसमें चीरी चाहिए ना कोई चासनी बनानी है तो ये ऐसे हेल्दी से मोदक आपका स्वाद और सेहद दोनों का ख्याल रखेंगे और गरेश जी को भी खूब भाएंगे तो आए बना दें सबसे पहले मैंने यहां रखा एक पैन और देखिए इसमें में ले रही हूँ एक ग्लास दूद यह पहले से उबला हुआ दूद है जो मैंने फ्रीज में रख दिया था दूद हमें लेना है एक ग्लास लेकिन उसकी मलाई आपने उतारी ना हो मलाई के साथ हमें उसको लेन यह देखिए यह वाला में यूज कर्यों जो हम सूप वगरा बनाने में यूज करते हैं, इसको पहले इस थंडे दूद में हम अच्छे से मिला लेंगे और फिर अब हम अच्छे से रखेंगे गैस के उपर गरम होने के लिए, आपको कॉन फ्लार डाल के फिर से दूद को पका जितना ही घी उस करना हो जिसको मेल्ट कर लिया है मैंने ताकि मेजर्मेंट गलत ना हो मतलब हमारी रेस्पे में घी जादा ना हो जाए तो देखिए दो सि तीन चोटे चमट जितना घी मैंने अब यहां डाला है और यहां में डाली हूं एक टीस्पून जितने पॉपी जितने काजू के तुकड़े हैं दोनों हम साथ में डाल देंगे हल्का हमें इसे थोड़ा सा भून लेना है हल्का कलर चेंज हो चुका है और अब मैं यहां डाल रही हूं वनफोर्थ कब जितना कद्दुकस किया हूआ सूखा नारीयल ले सकते हैं या फिर नारीयल का बुर दो तीन चमज तो हमने ड्राइफूट्स वगरा भूने में इस्तमाल कर लिया इसमें से और थोड़ा सा घी हम कडाह में ले रहे हैं और रब में यहां ले रही हूँ गेहुका आटा जो हम नॉमल चबाती बनाने के लिए यूज करते हैं बिल्कुल बारिक पिसा हुआ यह म पॉसीबल है लो फ्लेम कर ले और उसको सूखा थोड़ा सा ड्राय थोड़ा गीला ऐसा ही बुने जैसा अभी आपको देख रहा है और इसको हम इस तरीके से बुनेंगे जब तक इसका कलर हलका चेंज नहीं हो जाता फ्लेम लो रखनी है इसे में साइट में करते हूँ और दूद हलका हलका रिडियूस हो चुका है अब मैं गैस की फ्लेम को हाइपर कर रहे हूँ और हम इसे कंट्यूनिसली चलाते रहेंगे जब तक यह अच्छे से पूरा थिक ना हो जाए वैसे मैं आपके साथ कई मोदक की रेस्पी शेयर कर चुकी हूँ जिसमें मावा मोदक, ब्रेड के मोदक, कोकोनेट मोदक, पान मोदक, खजूर मोदक, कई मोदक हमने बनाए हैं सभी रेस्पी चैनल पर अपलोड है आप चाहें तो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं तो फ्रेंट्स यहाँ देखिए दोत काफी हद तक गाढ़ा हो चुका हैं इसमें काफी सारे बबल तो आप देखें कि यह बिल्कुल पैन की साइड को छोड रहा है और बिल्कुल एक जगा आ गया है तो बस इससे जादा हम इसे और कुक नहीं करेंगे क्योंकि जब यह थंडा हो जाएगा गाढ़ा अपनी आप हो जाएगा तो मैंने गैस को बन कर दिया हैं लेकिन पैन और सौफ्ट सा मावा जिसमें दाने बिल्कुल भी नहीं बनते तो इससे में साइड में रखते हो और यहां देखें आटा जो हमने रखा था भूनने के लिए काफी अच्छे सी यह भून चुका है बीच-बीच में में चला रही थी और कलर काफी अच्छा आ गया है इसकी एक जैसी बुनाई हुई है क्योंकि हमने शुरू में इसमें घी कम डाला था यह टिप आप जरूर धान रखें अब हमारे पास घी बचा हुआ है उसमें से और थोड़ा सा घी हम यहां डाल देंगे सिर्फ एक या दो छोटे चम में जितना घी हमें यहां बचा के रखना है पूरा आप यहां पर डाल दीजें और अब देखिए फिर से घी के साथ हम इसको और दो तेन मिनिट के लिए भूनेंगे इस मिक्षर में जादा घी नहीं होना चाहिए वरना जो लड़ू या मोदक बनेंगे उनमें स्टीफनेस नहीं आएगी वो ढीले ढीले पड़ेंगे तो दिहान से देख लीजें ये मिक्षर इस हद तक ही गिला होना चाहिए तो मैंने इसमें ये इलाइची पावडर भी मिला दी है और जो चीजे पहले हमने भूनी थी जिसमें ड्राइफरूट स्थें थोड़ा कोकोनट और खसकस्ती वो मिक्षर रम इसमें डाल कर एक-दो इसलिए मोदक या लड़ू जो भी बनेंगे उनका कलर थोड़ा अलगाएगा अगर आप और यूज यूज करें काफी डार कलर का होता है बिस कलर डार का ये फरक है इस रेसिपी में हमने चीनी का इस्तमाल नहीं किया है नहीं हमें कोई चासनी बनानी है सिर्फ घी के अंद कप में मेजरिंग कप में इसको नापेंगे तो ये एक्जाटली आधे कप के अराउंड आ जाता है तो दिखिए फ्रेंड्स गुड मैल्ट हो चुका है गैस को हम सीधा बंद कर देंगे पानी आपको इसमें जरा भी यूज नहीं करना और यह दिखिए नापके बिलकुल आ अब यह बहुत गरम है जस्ट हलका थोड़ा थंड़ा हो जाए तभी हमें इसके मोदक या लड़ू जो भी आप चाहें बना सकते हैं मिक्षर को बहुत जादा थंड़ा नहीं होने देना है जब यह थोड़ा थोड़ा गरम हो तभी आपको लड़ू या मोदक बनाना शुर आप एक दो चमच घी मैल्ट करके उपर से डाल सकते हैं या फिर दूद एक दो चमच डाल कर इसको हलका गीला कर सकते हैं ताकि इसकी बैंडिंग प्रॉपर तरीके से आ जाएं तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यह मोदक बना कर त्यार कर लिया हैं देखिए कितना जादा य यह शाही मोदक बापा को आपको घर में सबको बहुत पसंद आएंगे यह रेस्पी बनाने के लिए आपको सिर्फ एक ही में चीट चाहिए जो आपको आपके घर में इसली अवेलेबल भी हो जाएंगी वो है दूद तो दूद को आपको बहुत जादा देर घंटों उबाल अब तक मैंने यह बनकर तयार होंगे तो आएए बनाते हैं टोटल हमने दो लिटर जितना दूद लिया है जिसको मैंने दू हिस्सों में में डिवाइड कर दिया ही एक लिटर दूद इसकड़ाई में हैं और बचा भजा 1 से यहां आ गया आप यह रेस्पी चिशफ एक लि यहां में ले रही हूं दो बड़े चमच 2 टेबल स्पून जितना विनेगर जो हम चाइनेज डिशिस में यूज करते हैं और इसे के साथ 4 चमच जितना पानी मतलब इसे हम थोड़ा सा डाइलूट कर लेंगे एकदम से दूद को इसकी वज़े से जटका नहीं लगेगा तो अ यहां इस तरफ देखें यहां पर अच्छा बॉयल आ चुका है और जैसे ही दूद गरम हो जाए मैं गैस को बन कर दूँगी और तुरंत आपको यह जो हमने दूद फाटने के लिए सलुशन बना के रख लिया था यह इसमें डालते जाना है दीरे दीरे चलाते जाना है पानी से इसे काफी अच्छे से आपने वाश करना है अच्छे से इसके अंदर का सारा पानी दबा दबा के पूरा निकाल देना है जितना आपसे हो सके है ना सिंपल सीधा इसे एक प्लेट में लेना है और इसको मसलना शुरू कर देना है चाहे हाथ से मसले या ऐसे ही चमश अगर आपके पास हो तो आप ये जरूर डाले और अब इसमें हमें मिठास के लिए डालना है चीनी तो ये आधा कप जितनी चीनी में डाल रही हूं पूरी एक साथ आप डाल दीजे चीनी पूरी गुलने तक हम पकाएंगे ताकि चीनी का जो मौश्टर है वो भी रिडियूस हो सकें तो आप देख सकते कि बिल्कुल रबडी दार ये दूद बन करके तियार हो चुका है और अब इसमें मिला देना है चेना जो हमने मैच करके रख लिया था गैस की फ्लेम अभी भी हाई पर ही है तो मैं यहाँ यलो फूर का इस्तमाल कर रही हूं जो टोटली ऑप्श कि काफी हद तक गाढ़ा हो चुका होगा पूरा मॉश्टर सूख जाएगा और एक जगा डो की तरह बंदने लग जाएगा कडाई की सारी साइट्स को यह छोड़ देगा तब आप समझ जाएए कि यह रैडी हो चुका है इसे प्लेट के अंदर मैंने निकाल लिया है इसी क आप देख सकते हैं कि अभी यह रैडी है मोदग बनाने के लिए मैं साचे मैं इसको बना रही हूँ आप चाहे तो बिना साचे के बना सकते सिर्फ मोदग का एक शेप दे देना है और किसी भी तुटपी क्या चमस से इसके उपर डिजाइन मतलब लाइन्स आपको बना लेन प्रश अपको बना लेन्स आपको बना लेन्स आपको बना लेन्स आपको बनाने के लिए।